नमस्कार साथियों स्वागत आप सभी का Online Study ORG के Current Effect प्रोग्राम में साथियों आज ये 10 फर्वरी तो हम कवर करनेंगे 10 और 9 फर्वरी से बनने वाले Current Effect के जितने भी Most Important Fact होंगे जितने भी Most Important Question होगे उन सभी को आज के इस वीडियो लेक्शर में तो साथियों आज़े शुरुवात करते हैं आज के पहले कुशन से या फिर पहले most important facts से आईए साथियों हमारा पहला कुशन है देश के किस राज्य में दिशाप पुलिस स्टेशन का उद्गाटन किया गया है यानि कि आपको बताना है कि देश के किस राज्य में पहले दिशाप पुलिस स्टेशन का उद्गाटन किया गया है तो साथियों हमारा आंसरों का option A यानि कि आंधरप्रदेश साथियों आंधरप्रदेश में हाल ही में दिशापुलिस स्टेशन का उद्गाटन किया गया है आईए जानते हैं इस बारे में कुझे से जानकारियां आईए हाल ही में आंदरपरदेश में बारत के पहले दिशा पुलिस स्टेशन का उद्गाटन किया गया है यह पुलिस स्टेशन आंदरपरदेश के राजा महंतरम शहर में इस्तापित किया गया है इसका उद्देश योन उत्पिडन दुराचार और बाल अपरादों से जुड़े मामले में पेडित महिलाओं के लिए जल्द नयाय दिलवाना है साथियों आपको बता है कि जो हाल ही में गटना भी हुई थी हैतर Hyun ने उसे देखते हुए आंदर परदेश सरकार दोड़ा दिरशा अधिनियम भी पाजित किया गया था और उसे अधिनियम के तहत दिशा पुलिस स्टेशन भी स्थापित किया गया है साथियों कहां पर स्थवित क्या गया है तो यह राजा महेंदरम जो नगर है आंदरपरदेश का उसमें क्या गया है और साथियों इसका उद्देश ये क्या है तो उद्देश ये है योन उच्पिडन और दुराचार तथा बाल अप्रादों से जुड़े मामलों में पिडित महिलाओं के लिए जल्द ने आयते लुआना साथियों मैं उप्रदेश के बारे में कुछ विश्यस जानकारियां साथियों इसकी राध्धानी है अमरावती हमें बता है कि आंदर परदेश अपनी तीन राध्धानी बनाने के लिए प्रासरत हैं या फिर उसे समाप्त करने के लिए बिल पास किया था साथियों अमरावती वर्देश देश का पहला राध्धानी है तो साथियों इसकी इस्ताबना हुई थी एक अक्टूमबर 1903 को या जानिकि एक अक्टूमबर 1903 को अंदर परदेश की स्थाबना होती है और विशू भूसन हरिस चंदर वर्धमान में इसके राजेबाल बने होये हैं विश्व भूसन अरेस्चंद्र साथियों और जो वर्तमान में मुख्य मंत्री है तो मुख्य मंत्री का नाम है जगन मोहन रेडी साथियों जगन मोहन रेडी वर्तमान में यहां के मुख्य मंत्री भी है विधान परिशत में सीटे हैं साथियों 58 मपट कि γांट को राजे सभा से सीटे हैं 11 पर लुग सभा की सीटे 25 और जो विधान सभा हैं 793 सीटे साथियों बात करेंगे यहां कि पशु नरत्य है आदी की तो साथियों यहां का जो राज्य पशु है वह है चिंकारा और पक्षी की बात करें तो साथियों पक्षी है नीलकंट और साथियों पेड की बात होगी तो पेड होगा नीम नीम पेड है और खेल की बात है तो खेल है कबड़ी, कबड़ी यहां का राज्य खेल है और नर्ते की बात होती है तो नर्ते है कचीपुडी और फूल फूल को है तारी सातियों कुमुद, कुमुद यहां का राज्य पुश्प है साथ्यों में उम्मित करता हूँ आप सभी को आंदर परते से जोड़ी सारे घ्यान करिया बहुत ही बयातरीन लगी होगी साथ ही समझ में आई होगी तो चलते हैं आज के अगले प्रेशन की और हमारा अगला प्रेशन है भारत के किस राज्य द्वारा चीन, म्यामार और दक्षिड एस्याई देशों से डिबाबंद खादे सामगरी प्रेशन के आयात पर प्रतिबंद लगा दिया गया है यानि कि भारत के किस राज्य के द्वारा चीन और म्यामार और दक्षिड एस्याई देश हैं वहाँ से आयात करने वाली डिबबंध खाद्य समागरियों उपर प्रतिबंद लगा दिया गया है तो साथियों हमारा आंसर रोगा मनिपूर यानि कि आप्शन भी सही जवाब मनिपूर राजय सरकार द्वारा चीन और आसराम से माफकी का चीन और म्यामार से दक्षिन ACI तथा देशों से आने वाले डिबबंध खाद्य समागरियों प्रतिबंद लगा दिया गया है साथियों जानते हैं कुछ और जानकारिया आईए मनिपूर सरकार द्वारा चीन म्यामार और अन्य दक्षिन ACI देशों से दिबबबंध खाद्य पधारतों के आयात पर रोग लगा दी गई है ऐसा उन्होंने कोरोना वाइरस के प्रकॉप के चलते गया है साथियों हमें बता है कि जो कोरोना वाइरस है जो की चीन से उत्ता उत्पन हुआ है और पूरे देश में या फिर पूरे वीश्व में फैल रहा है दीरे दीरे तो इसी सीच को देखते हुए मनिपूर सरकार द्वारा चीन तता जो मैमार है और अन्य जक्षिन एसे आई देश है वहां से जो समान आयतित की जाते थे उन पर रोक लगा दी गई है साथियों बात करेंगे मनिपूर के बारे में कुछ उसे जानकारी आईए साथियों मनिपूर तो मनिपूर के राधानी है इमफाल वरत्मान में इसकी राधानी इमफाल है साथियों यहां की मुख्य बाश्या है मनिपूरी साथियों इनपाल ही यहां का सबसे बड़ा शहर भी है सबसे बड़ा शहर भी इमफाल ही होगा इसकी स्ताफन हुए ती साथियों 21 जनवरी 1972 को यानि कि 21 जनवरी 1972 को मणिपूर एक राजे के तोर पर अस्तितु में आया है और साथियों वर्तमान में आया कि जो राजेपाल है उनका नाम है नजबा है पतुला और वर्तमान में जो मुख्य मंत्री है उनका नाम है एन बिरेंज सिंग एन बिरेंज सिंग यांके वर्तमान में मुख्य मंत्री है साथियों बात करेंगे कि विधान सभा की सीट होगी तो विधान सभा में सीटे हैं साथ तो उंगिन थोई आगा जो वरक्ष है सात्य और नदत्य की बात करते हैं तो नदत्य बहुत इंप्वुननेट है पुंग चोलम और लाईहरोबा सात्य जानेगे आज का अगला प्रस्न तो हमारा अगला प्रस्न होगा केंज़र सरकार द्वगरा सुप्रीम कोट सरकार द्वारा सुप्रीम कोट द्वारा सभी राज्य सरकारों को चार सप्ता के अंदर प्रतेक ग्राम में चार सप्ता के निर्देश दिया गया है साथियों आपको बताना है कि जो सुप्रीम कोट के दुआरा प्रतिक राजी सरकार को चार हफ्तों के मद्धे क्या चीज इस्तापित करने का निर्देश दिया गया है तो साथियों हमारा option A सही जवाब होगा यानि कि ग्राम नायले सुप्रीम कोट दुआरा प्रतिक राजी सरकार को चार सप्ता के मद्धे प्रतिक ग्राम में ग्राम नायले इस्तापित करने का निर्देश दिया गया है साथियों जाने के कुछ और जानकारिया इस बारे में आईए सुप्रीम कोर्ट द्वारा परतिक राज्जी में गराम नयायल्य इस्तापित किया जाने के तू दिशाने देश दिए गए हैं इससे ग्राम इन शेतरों से आने वाले नयायले के मामलों में कमी आएगी तथा उन्हें इस्तानी इस्तर पर ही तत्वरित नयाय मिल पाएगा साथ्यों तुरंत नया देने के लिए सुप्रिम कोर्ड द्वारा ये निटी बनाय गई है कि यो पुर्य भारत के अंदर पुर्य भारत के अंदर पुर्य भारत में 1 ग्राम नयाले भी इस्तापित क्या जाएगा साथियों बात करते हैं आज के अगले प्रेशन की तो आईए हमारा अगला प्रेशन होगा भारत में ब्रिटेन के उच्चायुक्त के तोर पर हाल ही में किसे न्यूक्त किया गया है साथियों आपको बदाना है कि जो भारत में ब्रिटेन के उच्चायुक्त कौन नियुक्त है हाल ही में तो साथियों हमारा आंसर होगा फिलिप बर्टन फिलिप बर्टन हाल ही के अंदर ब्रिटेन की ओर से भारत में उच्चायुक्त नियुक्त है पाकिस्तान के बाद में तो उत्वे वकिस देश की आरमीं में पहला प्रोफ हिलमेट तियार किया गया है साथियों आपको वदाना है 21 देश की आर्मी के दौरा दुनिया का पहला bullet proof helmet त्यार किया गया है साथियों हमारा answer होगा option A यानि कि इंडियन आर्मी के दौरा ये bullet form proof helmet त्यार किया गया है साथियों जानेंगे कुछ और जानकर इस बारे में आईए यह हेलमेट भारती सेना के मेजर अनूप मिश्रा साथियों मेजर अनूप मिश्रा के द्वारा युक्षित किया गया है इस हेलमेट पर 10 मिटर की दूरी से AK-47 से चलाई गई गोली का भी असर नहीं होता हेलमेट का निर्माण भारती सेना की पर्योजना अभेध परोजेक्ट के तहट किया गया है साथियों जो भारती सेना की पर्योजना है अभेध अभेध परोजेक्ट इसके तहट अनूप मिश्रा है मेजर इनके त्वारा इस हेलमेट का दिर्माण किया गया है साथियों में उम्मित करता हूँ आप सबी को यह प्रश्ण समझ में आ चुका होगा आईए जानते हैं इंडियन आर्मी के बारे में कुछ उसे जान का रिया तो साथियों इसकी स्थापना होई थी एक अपरेल उननिस सो आपके लिए अठारा सो पिचानवे को यानि कि एक अपरेल ठारा सो पिचानवे को इसकी स्थापना होती है और साथियों हमें पता है कि जो आर्मी दिवस होता है वह हमेंशे मना जाता है पंदर जन्वरी को पंदर जन्वरी को परतिवर्श आर्मी दिवस मनाया जाता है साथियों बात करेंगे वर्तमान में CDS की तो CDS की नियुकती हाल ही में हुई है मैं पता है और साथियों नाम होगा General Wipin Singh Rawat General Wipin Singh Rawat जो की वर्तमान में CDS के तोर पर कारेर्थ है साथियों बात करेंगे YCDS की तो YCDS के पत्पर नियुकत है शर्द चंदर जी जो की है परतमान में YCDS के बतबर कारेरत है तातियों मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी को यह अंजान का लिया सुमझ में आई होगी साथ ही आज के सेशन की PDF राप्ट करने के लिए आप डिस्क्रेप्टिन में देए लिंक के द्वारा भी PDF प्राप्ट कर सकते हैं साथ ही हमारे बेल आइकन को भी दवाईए तथा हमारे डिल टेलिग्रम चैनल को भी जोइन कर लिजे जिससे कि आप सभी को आने वाली PDF तथा वीडियो की नोटिफिक्रेप्टिन सबसे पहले मिलती रहे है साथ हो टेलिग्रम चैनल का लिंक भी डिस्क्रेप्टिन में दिया गया है आज ये जानते हैं आज का अगला प्रेशन तो हमारा अगला प्रेशन होगा इंडिया इंटरनेशनल सीफूड शो के 22 वे संसक्रण का आयोजन किस राज्य में किया गया है यानि कि आपको बताना है हाल ही में इंडिया इंटरनेशनल सीफूड का शो के 22 वे संसक्रण का आयोजन किस राज्य में किया गया है साथ हो हमारा आंसर होगा आप्षिन ए यानि कि केरल के अंदर इसका आयोजन किया गया है आई जानते हैं कुछ और जानकारियां इस बारे में इंडिया इंटरनेशनल सीफूड के 22 संसक्रण का आयोजन हाल ही में केरल के कोची में किया गया यावीशू का सबसे पुराने और सबसे बड़े सीफूड शो में से एक है इसके 21 संसक्रण का आयोजन जनुरी 2018 में गोवा में किया गया था साथियों यानि 2018 के बाद में यह 2020 के अंदर फिर से आयोजित किया जा रहा है और कहां पे किया जा रहा है तो केरल के जो कोची शेहर में किया जा रहा है साथियों तो ज़र अठर अठर कहा पर हुआ तो वह हुआ था कोवा के अंदर फिर से नाम पताता हूँ इंडिया इंटरनेस्टल सीफूड साथियों मैं उम्मीद करता हूँ आप सबी कोई प्रेशन समझ में आ चुका होगा तो आईए बात करते हैं केरल के बारे में कुछ विशेद जानकारियों की तो साथियों केरल की जो राजदानी है वो है तीरौंद पुरम तीरौंद पुरम से सांसद कौन है तो तीरौंद पुरम से सांसद है शेशित धरूर क्यांगर्स पार्टी के बहुत बड़े नेता है साथ यो इसकी स्थापना हुई थी 1 नवंबर 1956 को यानि केरल राजचे के तोर पर अस्थितु में 1 नवंबर 1956 को आया था साथ यो बात करेंगे वर्तमान में जिल्लों की तो वर्तमान में जिल्ले है 14 और केरल में मलियालम तथा अंगली जी जो कि यहां की प्रभग भाशाया है साथ यो बात करते हैं के मुख्य मंतरी की तो मुख्य मंतरी है पी विजे राजन यान की पिन राजजे राजन जो कि यहां की मुख्य मंतरी है और बात करेंगे यहां के राजपाल की यानि कि राज्य व्लक्ष का दर्जा की से प्राप्त हैं तो नारियल को और पक्षी का दर्जा की से प्राप्त हैं तो हॉर्न बिल को फूल की बात करेंगे तो साथियों राज्य फूल का दर्जा प्राप्त है और्णम और्णम भी एक्तर से एक्जाम में हमेशा पुझा जाता है कि और्णम कि साजय सरकार द्वारा जन सेवक नामक योजना का शुभारम किया गया है तो आपको बताना है कि कि साजय सरकार के द्वारा जन सेवक नामक योजना का शुभारम किया गया है साथियों हमारा आंसर होगा ऑप्शन ए यानि कि करनाटा का गुवर्णमेट के द्वारा जन सेवक नामक जो योजना है इसको स्टार्ट किया गया है साथियों जानेंगे इस बारे में कुछ उसेज जानकारी आईए इस योजना के तहट नागरिकों को राशन कार्ड, वरिष्ट पैचान पत्र, पता स्वास्ते कार्ड येसी विमिन सरकारी योजनाओं की होम डेलेवरी की सुधा परतान की जाएगी साथियों मैं उम्मीद करता हूँ, आप सबी को ये प्रशन समाज में आ चुका होगा आईए बात करते हैं करनाटक के बारे में कुछ उसेज जानकारी की उसातियों इसकी राध़ानी है बैंगलूरू। करणाटर की राध़ानी है सातियों यह भारत का electronic नगर भी कहाता है क्योंकि सातियों यह ठाध़ा है और यहाँ पर जो सारी बड़ी-बड़ी IT कमपनिया हैं इलेक्ट्रोनिक शेटर से काम करने वाले कंपनिया हैं, उसके हेड़कॉर्टर भी बेंगलूरू में ही है, और साथियों आपको बोता है कि बेंगलूरू हाल ही में, टॉम्टॉम ट्राफिक इंडेक्स के अंदर देश का सबसे बड़ा ट्राफिक वाला राज्ये बना है, यानि कि फूरे वीश्व में ट्राफिक के मामले में बेंगलूरू सबसे नंबर वन पर आता है, उसके स्ताफना होती है, करनाटक की स्ताफना 1 नवंबर 1956 को, यानि कि करनाटक की स्ताफना 1 नवंबर 1956 को हुई थी, वर्तमान में गावर्नर कौन है, तो गावर्नर है विधान सभागी बात करें तो 225, 225 और 12 सीटे हैं जोकी राजय सभावे हैं और 28 सीटे हैं जोकी लोग सभावे हैं साथियों मैं उम्मीद करूँगा आप सभी को यह प्रशन समझ में आ चुका होगा आज यह जानते हैं आज के अगला प्रशन को साथियों हमारा अगला प्रशन है हाल ही में किस भारती करिकेटर को जिंदल साउथ वेस्ट स्टील के ब्राण्ड एमबसेटर के तोर पर न्यूक्ति प्राप्त हुई है साथियों हमारा आंसरों का रिशप पंध यानि की ऑप्शन भी सही जवाब रिशेब पंत को जिन्दल साउट वेस्ट इस्टील का ब्रांड एमबसेटर बनाया गया है साथियों जानते हैं कुछ और जानकारियां आईए साथियों बात करेंगे जिंदल साउथ वेस्ट इस्टील से जुड़ी कुछ जानकारियों की तो इसका मुख्याल ले कहा पर हैं तो मुख्याल ले हैं मुंबई में साथियों मुंबई जो कि महराष्ट की राधानी है वो साथियों बात करते हैं इसके संस्तापक की, तो संस्तापक को है, सजजन जिंदल, जो की इसके संस्तापक भी है, आज जानते हैं आज का अगला प्रशन, तो हमारा अगला प्रशन है, हाल ही में, जेफ बैनर ने अपने पद से इस्तिफा दे दिया, वह किस कंपणी के CEO थे, यानि की Chief Executive Officer थे, तो वह क इस कंपणी के थे, तो साथियों हमारा आंसर होगा, लिंक केडन कॉर्प, लिंक केडन कॉर्प के जो CEO थे, जेफ बैनर, जो ने हाल ही में अपने पद से इस्तिफा दे दिया है, साथियों देखेंगे, इस पद पर नए न्यूक्ति की से प्राप्त होती है, जब भी होगी, हम आपको कोशन के द्वारा कवर करवा देंगे, आज जानते हैं आज का अगला प्रशन, तो हमारा अगला प्रशन है, हाल ही में अमरीकी, अमरीका द्वारा आतंकवाद रोधी, बड़े अभिहान के तहत, अलकाइदा के संस्तापक नेता को मार गिराया है, उनका नाम क्या कासिम अल्रिमी को अमरीकी आर्मी के द्वारा आतंकवाद रोधी, बड़े अपिहान के तहत, अलकाइदा के संस्तापक को मार गिराया है, साथि जानेंगे कुछ और जानकारिया इस बारे में, आईए, यमन में अतंकवाद रोधी, एक बड़े अभिहान के तहत, अमरीकी दे रखी थी उसे आतंक की सर्गाना आइमान अल जवहरी के बाद अरकाइला में दूसरा इस्थान प्राप्ट था साथियों यानि कि जो अलकाइला में इनकी रैंक कौन थी तो रैंक थे टू और साथियों ये काहाँ पर अपना कारे कर ते تे तो इन्हें अरब शेतर के अंदर आतंग फैलाने की जमिलारी प्राप्त होगी थी साथियों मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी को यह सेशन सबाज में आ चुका होगा आजे जानते हैं आज का अगला प्रेशन तो हमारा अगला प्रेशन है हाल ही में डिफेंस एक्सपो में खगन तक नामक सोदेशी मिसाइल का प्रदसन किया गया इस मिसाइल का निर्मान किस फर्म के द्वारा किया गया है साथियों आपका वह दाना है कि जो Defense Expo लखनों में आउज़ित किया जा रहा है उसके अंदर यह खगन तक नामक एक जो सोधे सी मिसाईल है उसका परतसन किया गया तो साथियों इस missile को किसके दोरा निर्मित किया गया है या फिर किस firm के दोरा तयार किया गया है तो साथियों हमारा आंसर होगा JSR Dynamics JSR Dynamics के दोरा जूकि भारत की नीजी firm है इसके दोरा इसे तयार किया गया है साथ ही जानेंगे कुछ और जानकारियां इस बारे में आईए बारत की एक नीजी फर्म J.S.R. डाइनमेक्स ने डिफेंस एक्सपो में खगन तक नामक सोजेशी मिसाइल को परतशित किया है यह मिसाइल हवा से जमीन में हमला कर सकती है इस मिसाइल की वारक्समता 110 किलोमेटर है तथा इस मिसाइल का उप्योग एक गाइडेड के तोर पर किया जा सकता है इससे अपने लक्ष को पाइचानने के लिए Artificial Intelligence का भी उप्योग किया गया है साथ ही इस मिसाइल के द्वारा Mac in India प्रोग्राम को भी बड़ावा मिला है तथा विज़ेशी रक्षा उपकरण निर्माताओं पर भारत की निर्भरता भी कम होगी साथियों मैं उम्मीद करता हूँ आप सबी को यह प्रशन समद में आ चुका होगा तो जानेंगे आज का अगला प्रशन तो हमारा अगला प्रशन है साथियों हाल ही में E प्रशाशन पर दो दिवसी राश्ट्री संब्लन का आयोजन निम्न में से किस स्थान पर किया गया है साथियों आपको बताना है कि जो हाल ही में E प्रशाशन पर राष्ट्री संभलन का आईजून किया गया है तो वह निम्न में से किस तानों पर किया गया है तो साथियों हमारा आंसर का मुंबई याने की ओप्षिन ए सई जवाब मुंबई जो कि माराष्ट्र के रातानी है वहाँ पर यी प्रशाषन से संभलन एक संभलन आईज़ किया गया है आज़े जानते हैं साथियों कुछ विशेश जानकारी इस बारे में आईए इप्रशाषन पर दो दिन का राष्ट्री संभलन मुंबई में संपन हुआ संभलन में बिफिन मुद्धो पर डिजिटल करोट्वी के उप्योग से प्रशाषन में बदलाव के समक्ष आने वाली चुनोतियों पर विज़ार विमस किया जाएगा यानि कि साथियों जब वे प्रसेशन के द्वारा डिजिटल चीजों को अपना आता है तो उस समय उसके सामने आने वाली कुछ जो परिशानिया होती है उसके उपर इस बारे में चर्चा की गई संबेरन कहा पर वहा साथियों तो मुंबई में मुंबई कहा है तो माराष्टरा में साथियों अगे बात करते हैं मुंबई के बारे में कुछ बिसे जानकारी की तो साथियों आपको बता है कि मुंबई मुंबई चार्ज जित्य को एक समय बहज में प्राप्त हुआ है और साथियों हमें पता है कि मुंबई के अंदरी संजय गांदी नेशनल पार्क भी इस्थित है और साथियों हमें पता है कि RBI और BSA यानि कि Bombay Stock Exchange और NSA National Stocks Exchange तथा Bollywood जो कि सभी और इन सभी चीज़ों के Headquarters जो भी मुंबे में ही इस्थित है तो थैंक्स फॉर वाचिंग अप डिस्क्रप्शन में देए गए लिंग के द्वारा आप डावनोड कर सकते हैं तता हमारे टेलेग्राम चैनल को वी जोइन कर लिजे जिससे कि आप सभी को आने वाले पीडियो और पीडियाप्स की जनकारी मिलती रहे हैं साथियों को बहुत ज्यादा शेयर कीजिए अपने